So hello, this is Abhishek, continue watching, study with Abhishek तो दोस्तों जैसा कि अब आपका एक्जाम 13 सितमबर से है और आज 11 सितमबर हो गया तो जिनका भी एक्जाम 13 सितमबर को है और बाद में बाकियों का जिनका भी है उनके लिए मैं यहीं बात बोलूँगा कि बस अब आपके सपनों को पूरा करने का टाइम आ गया है अब आपके उपर डिपेंड करता है कि आपने कितना तैयारी किया है और किस तरह से तैयारी किया है तो प्लीज आप लोग अच्छे से कॉंसंट्रेट रखिए अपने आपक आपको एक्जाम के उपर अभी किसी भी चीज को किसी भी बात को हटा दीजिए बिल्कुल दिमाग से बाहर रखिए बाद में आपको 16 के बाद जो भी करना है वो कीजिए एक्जाम देने के बाद जो भी करना है वो तो करना ही है आपको जो करना है वो कर सकते हैं लेकिन अपको उसको पूरा करना होगा और पूरा करने के लिए आपको जरूरी है कि आप concentrate रखे अपने आपको exam के उपर और ऐसे तो फारम दो लाख चार लाख पांच लाख लोग भरते हैं लेकिन select वही होते हैं जो कि उसके उपर पूरी तरह से concentrate कर जाते हैं बिल्कुल उनको उसके अलावा कुछ दिखाई नहीं देता है कुछ सुनाई नहीं देता है तो बस आप लोग अपने आपको बिल्कुल concentrate रखिए आपका exam बिल्कुल निकलेगा और ये मेरा पूरा भरोसा है कि आप लोग exam crack कर पाओगे तो बस यहीं बोलना था और last way मैं बोलूँगा कि best of luck और सबसे बड़ी बात की अगर आप help करना चाहते हैं लोगों का बात में जिनका exam है उनका तो please अपना question जरूर share कीजेगा मैं अपना email ID जो है वो दे दूँगा मैं description में दे दूँगा अपनी email ID उस पे आप लोग share कर सकते हैं आपको जो भी question याद रहे क्योंकि online exam है तो सारा question तो याद नहीं रहेगा लेकिन जो भी याद रहे हो लोग share कर देना आप लोग हमसे ठीक है और मैं उनको पहुचा दूँगा जो भी लोग हैं जो भी जुड़े हुए हैं सभी के पास पहुच जाएगा तो please share जरूर करना इस से बहुत लोगों का help होगा बस इतना ही बताना था अगर वीडियो अच्छा लगे तो like करना और share जरूर करना इस वीडियो को और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब कर लेना और मेरे भाई के चैनल है डिस्क्रिप्शन में लिंक है ग्यान जोती आसिस टूटोरियल तो please उसको भी सब्सक्राइब करो और support करो उसको तो पूरा उमीद है कि आप लोग support जरूर करोगे और Instagram पे भी follow जरूर करना अगर हो तो ठीक है मिलता हूँ वीडियो में धन्यवाद